करता हूं अपी के चैनल में उमीद है आप लोग फसंद आ रहे होंगी पसंद आ रहे होंगी पसंद आ दो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और बैल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से एपे लिंक मिल जाएगी वहां से जाके आप इसे इसलोग हुला, दोस्तो आपने पारलल सपेस यानिा की यहाँ पर क्या होता यह बहुत अमेजिग है दो से पार्यल लोग ऐसा भी कहते है यहां पराने प्रत्वी जैसे ही एक और प्रत्वी आखिए जहां पे हमारे जैसे ही लोग रहते हैं, कुछ ऐसा कहने को सुनने को मिलता है, ऐसा ही एक एप है, प्ले स्टोर पे, जिसकी लिंक में आपको प्रोवाइट करा दूँगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, इस एप को इंस्टॉल करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, यहां पे आप पैरलल इस्पेस की तरह यहां पे क्या कर सकते हैं, आप पैरलली जैसे कि आप वाटसेप चलाते हैं, फेस्टोर चलाते हैं, तो यहां पे भी आप अपने पैरलली वाटसेप फेस्टोर चला सकते हैं, ओकी दोस्तो, तो दोस्तो इस तरीके से इंटरफेस दे यानि कि WhatsApp में अपने mobile में यूज़ करता हूँ, वो मुझे इस app में भी यूज़ करना है, तो आप यहाँ पर click करके इनका parallel space बना सकते हैं. ओके दोस्तों, इसके लिए क्या है, आपका जो mobile storage है, वो ही काम होगा, इस app के अंदर ऐसा नहीं है, कि आपका जो storage होगा, वो इस app के अंदर होगा, यानि कि इस app की जैसे मान लेते हैं 100 MB की यह app है, तो यह 100 MB की रहेगी, parallel space create करने के बाद थोड़ा बहुत बढ़ेगा, लेकि दोस्तों, मैं इस पर click कर दोंगा, और यह इसका parallel space बन जाएगा, अब चाहूं, तो मैं candy crash को यहाँ पे आके use कर सकता हूँ, ओके दोस्तों, तो एक ही चीज को मैं यहाँ पे आके use कर सकता हूँ, अपने mobile से use नहीं करके, यहाँ पे आके use कर सकता हूँ, देखिए दोस्तों अब यह candy crash यहाँ पे चालू हो गया, ओके दोस्तों, अब इसके अलावा दुबारा खुल लेते हैं आप को दोस्तों, यहाँ पे आके बहुत सारी एप और मिल जाएगे, पो जी मेल हो गया, वाटसेप हो गया, आप इन सब एप को parallel space में use कर सकते हैं, ओके दोस्तों, तो इ description में इस तरीके से आप इसे use कर सकते हैं, उमीद है दोस्तों, यह वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई हो तो like कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा, और bell icon को तबाना ना भूले, बहुत जल मिलेंगे, हम आपको next वीडियो में ऐसी amazing app के साथ, तब तक के लिए, bye है दोस्तों